हलांके फायर सीजन 15 जून से शुरू होता है लेकिन इस वर्ष की बात करें तो इस मर्तवा फायर सीजन से पहले ही जंगल आग से धिदकना शुरू हो गए थे यही बजा है कि अभी तक बन विभाग के दरमचाला सरकल के अंद्रगत 15 अप्राल तक जंगलों में आग की 108 खटनाए घटित हो चुकी है जंगलों में लगी आग से जहां 483.75 एरिया प्रभावित हुआ है जिसमें 322.5 हेक्टेर नैचरल एरिया और 181.25 हेक्टेर प्लांट हो चुका है गोर्तलब है कि बन विभाग दरमचाला सरकल के अंत्रगत दरमचाला पालंपूर बन नूरपूर डिविजन आते हैं बहीं इससे पहले फरवरी में 2 और मार्च में 14 मामली जंगलों में आग लगने के सामनी आ चुके हैं सुखे की बच्च से इसवर्ष पहली अपरेल से फायर सीजन डिकलेर कर दिया गया है जबकि पूर्ब में 15 अपरेल से फायर सीजन शुरू होता था डिएफो दरमचाला डॉक्टर संजीब शर्मा ने बताया कि बन विभाग के फिल्ड स्टाफ अधिकारियों के मोबाइल नंबर फायर मैनेजमेंट सिस्टम से इंटेग्रेट कर दिये गए हैं जब भी कोई जंगल में आग की घटना सामने आती है तो फोरेस्ट सर्वे ओफ इंडिया देहरदून से एक अलर्ट मैसेज आता है जिसमें किस बीट में किस स्पॉर्ट पर आग लगी है जिसके चलते विभाग को आग की लोकेशन की बज़े से विभाग की टीम को स्पॉर्ट पर पहुंचने में आसानी हो रही है तता जल्द से जल्द टीम सदर से स्पॉर्ट पर पहुंचकर आग बुचाने में चुट रहे हैं फर्स्ट अप्रेल से इस बर फायर सिजन हिमचल परदेश में स्टार्ट कर दिया गया है पहले हम 15 अप्रेल से ओफिसल फायर सिजन डिक्लेयर करते थे लेकिन सुखे की हालत को देखते हुए इस बर पहली अप्रेल से यह फायर सिजन डिक्लेयर कर दिया गया है हमारे फिल्ड स्टाफ और जितने भी अधिकारी हैं उनके मुबाइल नमबर अब फाइर मेनेजमेंट सिस्टम से इंटिग्रेट कर दिये गया है मिन उस पे लगा दिये गया है तथा जब भी कोई फाइर का इंसिडेंस होता है तो Forest Survey of India देरादून से हमें एक अलर्ट मैसेज आता है जिसमें उस जगह के लैट और लोंग दिये होते हैं कि किस बीट में किस स्पॉर्ट पे ये आग डिटक्ट हुई है मॉडिस सिस्टम के माधिम से इससे हमें ये हैलप मिल रही है कि जो फाइर डिटक्शन में इमिजेटली हमारी टीम वहां के लिए जहां पर फॉरस इसका फाइर का अलर्ट आया है उसके लिए मूब कर जाती है और उसकी कंट्रोल के लिए लग जाती है जिसे बंसंपदा को नुकसान होने से बचाया जा रहा है अभी तक जो धर्मशला फॉरस सरकल में 108 पहली अप्रैल की बात करें पहली अप्रैल से 15 अप्रैल तक 108 फाइर केसिज अलरेड़ी हो चुके है जो की हम तुलना करें पिछले साल की और उससे पिछले साल की तो उसके कंपरिजन में बहुत जादा है जो इस बर हुए देखिए इसमें जो पोस्ट मानसून पिरियेड रहा उसमें रेनफॉल बहुत कम होई इवन जनवरी जो विंटर में रेनफॉल होती थी उसके कंपरिजन में भी काफी कम रेन बहुत कम रेन इस साल में रसीव हुई जिससे ड्रॉट लाइक कंडिशन अर्लियर आ गई गर्मी जादा पड़ी जिसकी वज़ा से गर्मी का सिजन जल्दी स्टार्ट हो गया पानी इसमें ड्रॉट कंडिशन रही जिसकी वज़ा से आग लगने की घटना है इवन फर्बरी से ही हमने रिपोर्ट करना स्टार्ट हो गई थी फर्बरी में अगर सरकल की बात करें तो दो फायर केसिज हुए थे मार्च में ये 14 थे और अब तक एक अपरेल से लेके अभी तक 108 केसिज हम रिपोर्ट कर चुके है फोरस्ट फायर अवेरनेस कैम्पेन हर साल ही बन विवाग एक लॉँच करता है जिसमें जो पहली ग्राम सबा होती है उसमें हमारा स्टाफ जाता है तो लोगों से रिक्वेस्ट करता है कि फायर सीजन आ गिया है तो लोगों को जगरूख करें कि इसमें बनों में आग ना लगाएं दूसरे हम different परचार माधिमों से आपके newspaper के माधिम से या electronic media के माधिम से भी appeal करते रहते हैं लोगों से कि बनों को बनों में आग ना लगाएं हमारा जो publicity being हिमचल प्रदेश पुरेस डिपार्टमेंट का publicity being है उसने mass awareness campaign इस वर launch किया और उन्होंने सभी वो area विजिट किये जहां आग लगने की घटनाएं जादा होती है ये campaign उन्होंने 15 मार्च से start किया मार्च के महिने में किया है और लगवग सभी divisions उन्होंने कवर किय है नुकर नाटकों में माध्यम से लोगों को जागरूप किया कि बनों को आग ना लगाएं बनों के क्या आग लगने से क्या क्या नुकसान होते हैं उनके वारे में उनको जागरूप किया हमारा भी इसमें रहता है इस बर स्कूल ओपन नहीं थे नहीं तो हम भी इसमें fire awareness बच्चों के माध्यम से स्कूलों में जाके पेंटिंग या डेक्लिमेशन कंटेस्ट कराके awareness campaign एक लाउच करते थे हमने इस बर लोगों को range level पे कहीं mass awareness campaign लाउच किया जिसमें public representative थे उनको बुलाया गया BFDS जो Village Forest Management Societies है उनके members को बुलाया गया और fire volunteer हमने register किया है जहां तक circle की बात है 496 हमारे fire volunteers registered है जो हमें अगर कहीं पे fire आग लगती है तो उसके बारे information भी देते हैं और आग लगने पे उसके control में भी हमारी सहिता करते हैं हमारे जो धर्मशाला circle में तीन divisions हैं नूरपूर, धर्मशाला और पालंपूर ये एरिया हमारे इस circle के अधीन आता है अड्जेक्ट डाट हमें FIR का आपको बता दूँगा लेकिन FIR भी इस case में हम register करते हैं क्योंकि बन जहां तक loss की बात करें तो plantation जलती है उसमें loss होता है उसमें FIR देना हमें mandatory रहता है क्योंकि वो राजस जहां तक नुकसान का आंकलन है तो 35 लाग के लगबग का 108 केसिज में जिसमें 480 के लगबग एरिया अफेक्ट हुआ है उसमें 35 लैक्स के लगबग सरकल लेवल पे हमारा नुकसान हो चुका है